पश्चिम बंगाल में फिर चाहे पूजा हो या कोई त्योहार हो, राजनीति से अछूता कुछ भी नहीं रहता है। फिलहाल कोलकाता के narkeldanga के एक पूजा Pandal में हूँ और Theme इस पूजा Pandal की क्या है वो आपको बताऊंगी, post poll violence. जी हाँ, चुनाव बाद जो हिंसा हुई पश्चिम बंगाल में पिछले साल, आरोप लगे ममता सरकार पर और उसको लेकर के कोर्ट से भी फटकार उनको पड़ी, ये बड़ा मुद्दा रहा। और यही narkeldanga का ये पूजा Pandal वही तस्वीर आपके सामने लेकर आया है, जहां पर आप मां की गोद में देख सकते हैं कि एक बच्चा है, यानी कि रक्षा करो की गुहार। और इसके अलावा भाजपा के एक कार्यकर्ता जिनका वीडियो बहुत वायरल हुआ था, आंखों में आंसू लेकर के उन्होंने ये संभावना जताई थी कि मेरे कुत्ते, जिनको जो सड़क पर जो लावारिस कुत्ते होते थे उनको पालने का काम करते थे Abhijit Sarkar, वो उन्होंने वीडियो बनाया था कि मुझे भी मार देंगे ऐसी आशंका है, और अगले दिन सुबह उनका शव मिला था। जी हाँ, बात durga puja की हो रही है, लेकिन मामला जो है जो है ज़रा गमगीन है। हमारे साथ फिलहाल Abhijit Sarkar के बड़े भाई विश्वजीत सरकार हैं। हाँ देखिए, वो भी एक कुत्ता जो कि खुद लंगड़ा है उसको साथ लेकर बैठे हैं और क्या संदेश देने की कोशिश है हम जानेंगे। ये पूजा Pandal क्या इसके जरिए संदेश देने की कोशिश है?
देखिए, ये जो आप बोल रहे हैं Theme, ये Theme नहीं है, सत्य घटना पे आधारित वो चीज़ हमने दिखाया है कि post poll violence क्या हुआ था। देखिए, यहाँ पे जो मूर्ति है, एक माँ पड़ा हुआ है जिसका रेप हो गया, उसका जो पति है जो बीजेपी करता था, देखिए हाथ में उसका फ्लैग है बीजेपी का, उसका खून कर दिया गया और उसके बेटे को बचा रहा है माँ दुर्गा। मगर हमारे जो साठ परिवार है जिसका बेटे को माँ ने नहीं बचाया, यानी कि बचा नहीं सके माँ, जो मेरा भाई और वगैरह जो है मर गया है post poll violence में। तो हम संदेश देना चाहते हैं कि जो ऐसा post poll violence सामने कॉरपोरेशन, अ, अ, पंचायत चुनाव है, इस चुनाव में किसी भी माँ का गोद खाली ना हो, इसीलिए मेरा ये मैसेज है।
पंचायत चुनाव है,
और देखिए, ये जो post poll violence में जो
एक एक तस्वीर और जो अब हम ये दिखा रहे हैं, ये मूर्ति, जरा ये बताइए, ये जो असुर है हरे रंग के कुर्ते में है, सफेद धोती तो है लेकिन नीला पाड़ है और चप्पल भी सफेद और नीली।
हाँ, अनुब्रत मंडल, क्योंकि देखिए पार्थो चैटर्जी भी एक ठो क्रिमिनल है, मगर उसने पैसा लूट किया, खून नहीं किया। ये तो खून ही है, इसका नाम पे भी तो खून का मामला है post poll violence में। तो इसीलिए post poll violence जब दिखा रहा है तो अनुब्रत को क्यों नहीं दिखाएगा, परेश पाल को क्यों नहीं दिखाएगा?
तो ये तस्वीर एक बार फिर मैं यहाँ पर दिखाना चाहूँगी कि post poll violence की जब बात होती है तो माँ दुर्गा के हाथ में एक शिशु है और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं दिखाने दिखाया गया है कि भाजपा का एक कार्यकर्ता है जिसकी हत्या कर दी गई है, हाथ में भाजपा का झंडा है। यहाँ पर एक महिला, ये आरोप जो लगे थे कि कई महिलाओं के साथ रेप तक हुआ था, वो दिखाने की कोशिश की गई है। और असुर जो ये रंग है सफ़ेद और नीला और ये हरा, ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि किस पार्टी से जुड़ता है, तो ये सारे आरोप के तौर पर दिखाए गए हैं। दूसरी तरफ ये माँ की मूर्ति जहाँ पर पूजा की जाएगी और पूजा जब होगी तो क्या माँ से इस बार मांगेंगे, ये बताइए विश्वजीत।
देखिए, दोनों पार्ट है इस पंडाल का। एक पार्ट है post poll violence का पूरा जो घटना है हम दिखा रहे हैं, दूसरी तरफ एक माँ का मूर्ति है जो जिसका विधिवत पूजा होगा। विधिवत पूजा किस लिए कि ताकि जो पंचायत निर्वाचन है उसमें किसी भी माँ का संतान ना मरे, post poll violence दोबारा ना हो। और ये देखिए मेरा जो पंडाल है पूरा अंधकार और काला कपड़ा, काला कपड़ा यानी कि अशुभ माना जाता है, तो ये पंडाल तो अशुभ है ही, हम लोग के लिए तो दुखी है इस पंडाल में। देखिए वो जो साठ माएँ हैं जिसका संतान मर गया है, इस पूजा में चारों तरफ रोशनाई हो गए, गाना बजेगा, शहनाई बजेगा, मगर वो साठ घरों में वो माँ बैठ के रोएगी अंधकार में। तो इसलिए हमारा पंडाल भी अंधकार रहेगा। और देश का ये पहला पंडाल है जहाँ पे रोने के आवाज़ आपको मिलेगा। वही साठ माएँ हैं जिसका संतान मर गया है, वही रोने की आवाज़ हम लोग रिकॉर्डिंग किया है, उस रिकॉर्डिंग इस पंडाल में बजेगा। देखिए विश्व में ऐसा ही एक पंडाल है जहाँ पे रोने की आवाज़ आपको मिलेगा पूजा के टाइम पे।
बिल्कुल, तो जैसा कि इन्होंने भी बताया कि रोने की आवाज़ आमतौर पर ढाक की आवाज़ से शुरुआत होती है durga puja की, और वही आवाज़ शुभ ही शुभ ये आवाज़ गूंजती है हर पंडाल में। ये काला रंग जो आप देख रहे हैं ये भी शोक का प्रतीक है। ये जो अंतर देखिए इस तरफ जहाँ जहाँ पर माँ की मूर्ति है वहाँ पर ये लाल या कहें पिंक कपड़ा लगाया गया है, लेकिन दूसरे ही तरफ पूरा पंडाल जो है वो काले कपड़े से बनाया गया है।
शहीद वेदी है
और ये शहीद वेदी भी बनाई गई है दो दो, जहां Abhijit Sarkar की तस्वीर भी है और बाकी सारे जो आरोप जैसा कि लगा था भाजपा की तरफ से post poll violence में कई कार्यकर्ता उनके मारे गए थे, उनके नाम भी होंगे, तो शहीद वेदी।
और सब लोग
और दूसरी तरफ एक तस्वीर और, ये मानवता की तस्वीर, ये कुत्ता जिसकी चर्चा मैंने शुरुआत में भी की थी, विश्वजीत सरकार के साथ ही बैठा था, ये भी हम आपको बताएंगे कि Abhijit Sarkar अपने जीवन में उन्होंने कितने कुत्ते पाल रखे थे और सब क्या ऐसे ही जो घायल होते थे उनको उठाकर लाते थे।
ज-, ज-, देखिए रास्ते में जो घायल पड़ा हुआ है, जिसका पाँव हाथ काट गया है गाड़ी से, वो तरह तरह जगह जगह से उसको उठा के लेके यहाँ आता था, उसको ट्रीटमेंट करता था और बस यहीं पे ही रख देता था।
और वो जो वीडियो था फेसबुक पर जो लाइव किया था उन्होंने,
हाँ, उसके पांच बच्चे को मार डाला और वो माँ कुत्ता है, मगर और एक ठो बच्चा दिया था, उसका माँ माने एक कुत्ते का पांच बच्चा मार दिया और एक माँ को मार दिया, दोनों कुत्ते भीतर में बच्चा दिया था।
किन किन्होंने मारा, क्या क्या मामला?
टीएमसी के गुंडे लोगों ने मारा। परेश पाल ने जिस गुंडों को भेजा अभिजीत को मारने के लिए, वो अभिजीत को भी मारा और उसके पाला हुआ कुत्ते को भी मार डाला।
बिल्कुल ये आरोप है इनका। और हालांकि उनके जाने के बाद जो उनके ये बच्चे हैं या कुत्ते, जो भी आप कहना चाहें, उनका आप ख्याल रखते हैं?
देखिए अभी तो ये लोग अनाथ हो गया, जो ख्याल रखता था, अभी भाई ने उसको देख के रखा था, तो उसका स्मृति में हमको तो इसको रख के ही देखना ही है।
क्या क्या नाम रखे थे इन कुत्तों के?
सादा बच्चा है, भोलू है, गोलू है, भूती है, कालू है, लाली है,
आप भी, आप और भी कुछ नाम बता रहे थे, करीना।
करीना है, डॉली है, जीना है।
कुल कितने कुत्ते हैं?
अभी तैतीस कुत्ता है।
तो उन तैंतीस कुत्तों का आप ध्यान रखते हैं और सारे इस pandal में सबका स्वागत है।
हाँ, सबका, सब तो अभी से बैठ गया है।
बिल्कुल। तो अभिजीत सरकार,
नहीं, और वो जब था, जब अभिजीत था तभी ये रहते थे, अभी ये यहीं पे रहते हैं।
अभिजीत सरकार जब हुआ करते थे तो वो ख़ास तौर पे, हालांकि मैं आपको बता दूं कि मूर्ति बनाने का काम वो भी करते थे। और अगर आप हमको ज़रा आगे ले चलें, एक मूर्ति जो उन्होंने आधी बनाई थी पूरी नहीं कर पाए, वो भी अब तक उनके स्मृति के तौर पर उनके परिवार ने रखा है। और आरोप कई हैं। देखिए ये जो बाहर पोस्टर बैनर लगे हैं, ये भी वही दिखाने की कोशिश है जब बंगाल एक तरफ वापस durga puja के पुराने प्रारूप में लौटने लगा है, उस दौरान post poll violence जिसे कभी भूला नहीं जा सकता, ये भाजपा का कहना है, उसकी छवि यही वो जगह है जहां पर अभिजीत रहा करते थे। ये मूर्ति पिछले साल बनाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन पूरी नहीं बना सके, उसके पहले ही चले गए। क्या यही जगह है जहां पर उनकी हत्या हुई थी?
हाँ, यहीं पे वो काम करता था मूर्ति का।
यही ये और ये गाड़ी जो टूटी,
ये गाड़ी, हाँ, टूटा हुआ गाड़ी, ये वो इस-, इससे मूर्ति सप्लाई करता था, काम पे, काम के लिए रखा था, चलाता था वही अभिजीत ही चलाता था इसको।
कई महीने उनका शव पड़ा रहा, दो बार पोस्टमार्टम हुआ, क्या उस दौरान बीती आप लोगों पर?
देखिए पुलिस का तो ये बदमाशी था, नेता लोगों के ममता का पुलिस और ममता की सरकार मिलके, ताकि इसका सटीक तरीके से इसका जा-, जांच ना हो, सीबीआई इंक्वायरी ना हो, इसीलिए जो बॉडी है अभिजीत सरकार का पूरा नष्ट करने का जितना भी उसका ये था रीज़न था, उन्होंने सब किया, पूरा बॉडी को उसने गला के साफ कर दिया।
कितने महीने थे?
साढ़े चार महीने।
साढ़े चार महीने के बाद अंत्येष्टि हो सकी। एक बार फिर हम Pandal की तरफ चलेंगे और आप ये बताइए हमको, जो सुबह आप आरोप लगा रहे थे कि पुलिस कहें उनकी तरफ से आपको परमिशन नहीं दी गई ये Pandal बनाने की।
नहीं, इसीलिए हमने हाई कोर्ट में मामला किया है। मामला आज लिस्ट में है, कल मामले का सुनानी है। और इसी दौरान उसने फिर झूठा बात सीएससी को बोला कि देखिए वहाँ पे करंट से आग लग गई। सुबह ही सीएससी के तमाम लोग यहाँ पे आए तो आके देख रहा है कि यहाँ पे तो लाइट लगा ही नहीं है। तो उसने वीडियो किया, हम लोग भी उसका वीडियो बनाया, फिर बना के उस सीएससी के जो ऑफिसर थे उसको बोला कि देखिए कैसे झूठ आपको बोल रहा। तो उसने माना, बोला कि हाँ दादा भूल हो गया, फिर वो चला गया।
तो रोका आप, आपको पुलिस ने, ये आपका आरोप है?
हाँ, तो रोक रहा है, तो किसी भी परमिशन नहीं दे रहा है। देखिए झूठ मूठ का आदमी भेज रहा है, आके धमका रहा है, Pandal ऐसे नहीं होगा वैसे नहीं होगा।
तो राजनीति के बीच एक बार फिर अगर हम आपको आगे Pandal की तरफ ले जाएं तो बाहर आपको दिखाएंगे। हालांकि पूजा, durga puja जो नेता भी करते हैं, चाहे तृणमूल के हों चाहे भाजपा के हों, वो कहीं भी अपनी तस्वीरें लगाना बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करते, लेकिन यहाँ पर आपको भाजपा के नेताओं की तस्वीरें दिखाई देंगी। और संदेश साफ है कि post poll violence जो हुआ यहाँ पर उसे कभी भूला नहीं जा सकता है। और इसके साथ आपको हम एक बार और यहाँ Pandal की तस्वीरें दिखाएंगे, जहां पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो दुर्गा माँ की मूर्ति और फिर Theme जो Pandal का है या सत्य जैसा कि कह रहे हैं Abhijit Sarkar और खुद Abhijit Sarkar ने, ये मुझे ये बताइए कि खर्च कहाँ से इस Pandal का?
देखिए तरह तरह का लोग है जो इस प्रेरणा से पीड़ित है post poll violence में, उस उन लोगों का भी अवस्था सबका ही खराब है। फिर भी ये लड़ाई तो हम post poll violence सब मिलके लड़ रहे हैं, तो सब मिलके कुछ कुछ दे रहे हैं, उसी से चल रहा है।
एक बार हम बाहर चलें, अगर आप हमको शहीद वेदी दिखाना चाह रहे थे अभिजीत की, तो हम वो भी दिखाएं एक बार। Abhijit Sarkar की मौत, इस पे बहुत चर्चा हुई थी।
ये जो मंदिर है ऐसे ही पड़ा है, इसको भी टूटा तोड़ फोड़ कर दिया। ये जो राम जो मूर्ति है देखिए उसको भी तोड़ा गया था। सिर्फ लक्ष्मण और सीता है, राम मिडिल में नहीं है, राम चला गया। देखिए काली मूर्ति, उसका पूरा कपड़ा उपड़ा सब फाड़ दिया गया। मंदिर तब से ऐसे ही पड़ा हुआ है,
आपने इसको ठीक
नहीं कुछ नहीं किए। और ये है उसका बेदी, शहीद बेदी।
ये शहीद वेदी Abhijit Sarkar की अंत्येष्टि के बाद बनाई गई थी और Post poll violence ऐसा मुद्दा था जो कोर्ट तक पहुंचा और बहुत ही उस पर कड़ी टिप्पणी कोर्ट के द्वारा दी गई थी। आप भी शामिल थे उसमें। अब जो है सीबीआई ने काफ़ी मामले को आगे भी बढ़ाया।
हाँ देखिए, हाँ ये ममता बनर्जी का सरकार खूनी सरकार है जिसने खून किया, खून के प्रमाण को नष्ट करने के लिए पुलिस को काम में लगाया और जब तक ये काम नहीं हो सका उससे सुप्रीम कोर्ट चला गया पब्लिक के पैसा लेके, ताकि सीबीआई इंक्वायरी ना हो। पूरा घटना ये चपाने के लिए और अपना जो खूनी लड़का लोग है टीएमसी का जो नेता लोग है इसको बचाने के लिए ममता जो जो कर सकते हैं सभी किया है।
तो एक बार फिर अगर पंडाल की तरफ चलें और कुछ तस्वीरें आपको फिर पंडाल की दिखाएं। हालांकि narkeldanga इलाका है, यहीं पर रहा करते थे और ठीक पीछे Abhijit Sarkar का वो अस्पताल था जो वो यहाँ पर पशुओं के लिए चलाया करते थे। और अब उनके जाने के बाद उनका परिवार, उनके भाई जो हैं उनके सारे जो कुत्ते थे उनका ध्यान रखते हैं। करीब 40 कुत्ते उस समय हुआ करते थे और अब भी 33 कुत्ते यहाँ पर मौजूद हैं।